नमस्कार, आप देख रहे हैं your new direction YouTube channel. इस वीडियो को पूरा इसलिए देख लें क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी आपको जानकारी मिलने वाली है। उत्तर प्रदेश सरकार ने एक तीर से दो निशाने मार दिए। जी हाँ, एक तरफ उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षण मामले को छात्र लगातार आंदोलनरत थे, वहीं पर संतानवे हज़ार से ज़्यादा नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए भी छात्र आंदोलनरत थे और इसके लिए कल बड़ा धरना प्रदर्शन हुआ था, जहां पर बहुत ही ज़्यादा बड़ी घोषणाएं देखने को मिली, बहुत ही ज़्यादा वहां पर छात्र एकत्रित हुए, मांग रखी गई। इसी सब चीज़ों को देखते हुए यहां पर ये बड़े आदेश जारी हुए। वहीं पर संतानवे हज़ार में आरक्षण मामले को लेकर छात्र लगातार भूख हड़ताल कर रहे थे। इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए कल मुख्यमंत्री जी ने आदेश किया और लेकिन आदेश के बाद यहाँ पर एक तीर से दो निशाने किए गए। आप देख सकते हैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा वाहवाही इसलिए लूटी जा रही है क्योंकि उन्होंने आरक्षण मामले में भी छात्रों के हित में फैसला किया, साथ में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए भी फैसला किया। इस विज्ञापन को जारी करने के साथ एक तीर से दो निशाने इसलिए हुए कि यहाँ पर जो अड़सठ पाँच सौ की बाईस हज़ार सीटें बची थी, ठीक है, और उनहत्तर हज़ार में भी कुछ लगभग हज़ार सीटें बची थी, उन्हीं सबको जोड़ के लगभग तेईस हज़ार सीटें हो गई थी, जिसमें से छः हज़ार सीटें इन्होंने उनहत्तर हज़ार में ओबीसी और एससी, जो कि आरक्षण घोटाला माना गया, उसको लेकर उन छात्रों को दे दी गई। दो से तीन प्रतिशत की मेरिट डाउन करके उन छात्रों को यहाँ पर नियुक्ति दी जाएगी, ऐसा बता दिया गया, ठीक है, जिसके लिए पूरा जो कार्यक्रम है वो यहाँ पर जारी कर दिया गया है। मैंने पिछले वीडियो में आपको इसकी पूरी जानकारी दे दी है और 6 जनवरी 2022 को उनको फाइनली नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा, काउंसिल वगैरह सभी चीज़ें कराकर। वहीं पर दूसरा जो यहाँ पर निशाना लगाया गया वो लगा दिया गया नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर, क्योंकि छात्र इसके लिए भी आंदोलन कर रहे थे कि आचार संहिता लगने से पहले नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती दी जाए। और उसी क्रम में उन्होंने कहा कि हम सत्रह हज़ार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती दे रहे हैं, जिसमें नए छात्र आवेदन करेंगे, जो कि DElEd, BEd, BTC, UP TET, C TET pass जो भी नए छात्र होंगे वो यहाँ पर आवेदन करेंगे। फिलहाल अभी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की सत्रह हज़ार पदों पर घोषणा की गई है। इसका जो फाइनली कार्यक्रम है वो अभी जारी नहीं किया गया है। बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री जो है उन्होंने एक वीडियो अपलोड किया है अपने Facebook page पर, हमने चैनल पर डाल दिया है, आप जाकर देख सकते हैं हमारे Facebook page पर। उसमें उन्होंने कहा है कि अभी हमने घोषणा कर दी है नई सत्रह हज़ार नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की, लेकिन इसका जो पूरा कार्यक्रम है ऑनलाइन आवेदन लेने का और उसके बाद जो काउंसलिंग का है, नियुक्ति पत्र का है, वो सभी जो प्रक्रिया है उसके लिए अलग से हम विस्तृत कार्यक्रम जारी करेंगे और इस पर अब आचार संहिता का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, क्योंकि जो इसकी घोषणा है आवेदन की वो पहले से कर दी गई है। और यही छात्र चाहते थे कि आचार संहिता से पहले नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आए तो यहाँ पर एक समझ लीजिए दाना डाल दिया गया, चींटी के बराबर भर्ती दे दी गई सत्रह हज़ार। और लगभग अगर माना जाए छात्र इस समय तो 22 लाख से 30 लाख के बीच में छात्र यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं इस सत्रह हज़ार रिक्त पदों के लिए। तो बड़ा यहाँ पर कंपटीशन होने वाला है। फिलहाल इस सत्रह हज़ार पदों के लिए जो भी छात्र आवेदन करना चाहते हैं वो तैयारियों में जुट जाए, क्योंकि अगले वर्ष यहाँ पर लगभग मई जून में इसकी परीक्षा कराई जा सकती है। वहीं पर कार्यालय उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से आज 24 दिसंबर 2021 को एक विज्ञापन जारी किया गया, जहां पर बताया गया कि जो आपकी सीधी भर्ती है, ठीक है, और विज्ञापन है चार ऑब्लिक दो हज़ार इक्कीस, जिसका तेईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को जो कि जारी किया गया था। उक्त के परिप्रेक्ष्य में जो अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन पत्र निर्धारित तिथि थी तेईस बारह दो हज़ार इक्कीस तक प्राप्त किए जा चुके हैं, परंतु कतिपय अभ्यर्थियों के फोटो और हस्ताक्षर कुछ त्रुटिपूर्ण पाए गए हैं, जिसकी जो सूचना है वो U P P S C dot U P dot N I C dot in की आधिकारिक वेबसाइट पर इस विज्ञापन की जानकारी अपलोड कर दी गई है, जिनके यहाँ पर त्रुटिपूर्ण हैं उन छात्रों के नाम। तो इस नोटिफिकेशन में बताया गया है कि जो भी छात्र हैं वो चौबीस बारह दो हज़ार इक्कीस से तीन एक दो हज़ार बीस बाईस सॉरी बाईस तक जो सही फोटो है, सही हस्ताक्षर है, पुनः अपलोड कर सकते हैं। इसके लिए उनको अंतिम अवसर दिया गया है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपके जो फॉर्म हैं वो यहाँ पर फिलहाल रिजेक्ट कर दिए जाएंगे। वहीं पर दूसरी कार्यालय लोक सेवा आयोग से तेईस दिसंबर 2021 को एक नोटिस जारी किया गया। बताया गया कि जो विज्ञापन है तीन दो हज़ार उन्नीस बीस का, और इसमें जो व्यावसायिक शिक्षा एवं कौशल विकास विभाग उत्तर प्रदेश से संबंधित प्रधानाचार्य श्रेणी टू, उप प्रधानाचार्य, सहायक निदेशक समान चयन स्क्रीनिंग परीक्षा 2019 दिनांक नौ एक दो हज़ार बाईस दिन रविवार को एक सत्र में पूरा जो सुबह के मीटिंग में नौ तीस से ग्यारह तीस तक, वहीं प्रदेश के दो जनपद में लखनऊ और प्रयागराज में विभिन्न परीक्षा केंद्रों में आयोजित की जाएगी। ठीक है, तो ये जो विज्ञापन था इसकी परीक्षा तिथि घोषित कर दी गई है प्रधानाचार्य, उप प्रधानाचार्य और सहायक निदेशक के पद पर। ठीक है, और इसमें बताया गया है जो इसके प्रवेश पत्र है वो आप यहाँ पर बताया गया इस आधिकारिक वेबसाइट पर उपलब्ध है। आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्मतिथि, आधार पर प्रवेश पत्र, अन्य चीज़ें डालकर अंकित करके आप उसे यहाँ पर प्रिंट कर सकते हैं। और परीक्षा केंद्र पर एक आपको फ़ोटो आईडी ले जाना आवश्यक बताया गया है। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का तो विज्ञापन जारी हो गया, लेकिन युवा मंच लगातार पाँच लाख रिक्त पदों को भरने की मांग कर रहे हैं और इसीलिए उन्होंने यहाँ पर घोषणा की है कि 28 दिसंबर 2021 को यहाँ पर महाधरना प्रदर्शन या पंचायत आप कह सकते हैं उसको किया जाएगा, जहां पर TGT PGT के सत्ताईस हज़ार, LT grade के बारह हज़ार और वहां पर आपकी प्राथमिक शिक्षक भर्ती का तो सत्रह हज़ार आ ही गया, संतानवे हज़ार की मांग थी। उसके बाद यूपी पुलिस में, माध्यमिक में जितने भी रिक्त पद हैं उन रिक्त पदों को भरने के लिए एक मीटिंग यहाँ पर निर्धारित की गई है अट्ठाईस दिसंबर को, जिसमें मुद्दा है कि आचार संहिता लगने से पहले जो भी रिक्त पद हैं विभिन्न विभागों में उनके विज्ञापन जारी हों। वहीं पर पुलिस सब इंस्पेक्टर की जो भर्ती हुई है UPSI की 9000 कुछ पदों पर, उसकी परीक्षा में कुछ धांधली को लेकर याचिका दाखिल कर दी गई है। रिजल्ट पर तत्काल प्रभाव से रोक लगाने व पुनः परीक्षा कराए जाने व सीबीआई व उच्च स्तरीय जांच कराने की मांग इसमें की गई है। बताया गया है कि इसमें परीक्षा में कुछ तरह से गड़बड़ियाँ की गई हैं, बहुत सारे वीडियोस वायरल हैं, लेकिन इस पर जो प्रोन्नति बोर्ड ने अलग से आधिकारिक नोटिस जारी किया था और बताया था कि ये सभी चीज़ें बेबुनियादी हैं, यानी कि फर्जी हैं, इस पर छात्रों को विश्वास नहीं ही करना है। जो भी परीक्षाएं हुई हैं वो अच्छी तरह से सकुलस जो सकुशल अच्छी तरह से संपन्न कराई गई हैं, कोई भी धांधली नहीं हुई, किसी प्रकार से कोई पेपर लीक नहीं हुआ है, कोई भी यहाँ पर दो नंबर का कार्य नहीं हुआ है, उनके द्वारा यह बताया गया। लेकिन छात्रों का कहना है कि यहाँ पर बहुत सारे छात्रों के अधिक अंक मिले हैं और काफ़ी ज़्यादा अंक मिले हैं 160 में, तो उसके लिए यहाँ पर उन्होंने अपील को फाइल किया है। फिलहाल अब देखने वाली बात है कि यहाँ पर हाई कोर्ट क्या फैसला लेता है, क्या निर्देश देता है। सुनवाई के बाद इसकी जो भी जानकारी आएगी वो आप सभी को दे दी जाएगी। वहीं पर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षण मामले के जो हल है वो भले ही निकाल दिया गया है, लेकिन उनहत्तर हज़ार भर्ती में जो आंसर की का मामला है, जिसमें हाई कोर्ट ने एक अंक बढ़ाकर समस्त चयनित छात्रों को नियुक्ति देने का आदेश दिया है, उस पर अभी यहाँ पर जो मामला है वो पेंडिंग है। हाई कोर्ट के आदेश के बाद भी अभी बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से कोई भी आदेश नहीं जारी किया गया है। हीला हाली की जा रही है, छात्र इसके लिए रोज़ आंदोलन कर रहे हैं और मांग कर रहे हैं। देखिए पीएनपी में धरने के लिए भी बैठे हुए हैं और मांग कर रहे हैं कि जो भी छात्र हैं, लगभग 500 से 600 छात्र हैं, उनकी मांग है कि एक अंक बढ़ाकर इसका जो अलग से परिणाम है वो घोषित किया जाए और जो भी छात्र चयनित होते हैं उनको नियुक्ति दे दी जाए, यहाँ पर बताया गया है। ठीक है, लेकिन सचिव ने कहा है कि 15 दिन का समय मांगा है और कहा है कि 15 दिन का हमें समय दीजिए, हम इस पर अंतिम निर्णय लेंगे और समस्त जो भी प्रक्रिया है उस पर हम यहाँ पर करेंगे। उन्होंने आश्वासन भी दिया है कि शुक्रवार यानी कि आज की तारीख पर उन्होंने बताया था कि मीटिंग रखी जाएगी। फिलहाल मीटिंग हुई या नहीं हुई इस पर कोई अपडेट नहीं आई है। अगर मीटिंग हुई तो क्या निर्णय लिया गया अभी तक कोई यहाँ पर जानकारी नहीं दी गई, लेकिन सचिव के माध्यम से कहा गया था, अधिकारियों के माध्यम से कहा गया था कि हम शुक्रवार को इस पर मीटिंग करेंगे और अंतिम निर्णय लेंगे, उसके बाद जो भी प्रक्रिया होगी पंद्रह दिनों के अंदर शुरू किएंगे। तो जो भी इस पर आधिकारिक घोषणा होगी क्या होगी उसकी भी जानकारी हम अगले वीडियो में आपको दे देंगे। वहीं पर अगली अपडेट है, चंद्रभानु गुप्त कृषि स्नातकोत्तर महाविद्यालय से चौबीस बारह को अति आवश्यक सूचना जारी की गई है, जहां पर बताया गया है कि बीएससी कृषि सप्तम सेमेस्टर और एमएससी कृषि तृतीय सेमेस्टर के जो भी तीन सौ तिरपन छात्र छात्राएं को सूचित किया जाता है कि 25/12/2021 को टैबलेट और स्मार्टफोन का जो वितरण है वो यहाँ पर किया जाएगा। यानी कल यहाँ पर जैसे कि पता है कि पूरे उत्तर प्रदेश में स्मार्टफोन और टैबलेट का वितरण है, उसी क्रम में ये नोटिस जारी किया गया और बताया गया है कि 25/12 को सुबह सात बज के तीस मिनट पर आप विद्यालय के परिषद में उपस्थित हों, वहाँ से आपको बस द्वारा लेकर जाया जाएगा जहां पर भी वितरण किया जाएगा, इसलिए यहाँ पर बताया गया है। अगर आप नहीं पहुंचते हैं या आप सीधे मिलने की कोशिश करते हैं तो वो जिम्मेदारी आपकी होगी, आपको टैबलेट या स्मार्टफोन नहीं मिलेगा लिस्ट में नाम होने के बावजूद। तो जो भी छात्र हैं यहाँ पर जो भी जानकारी दी गई उसके अनुसार ही पहुँचे।